Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम लोग sixty fourth B P S C mains के Geography ऑप्शनल से एक हम लोग क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और आज का जो प्रश्न है, क्वेश्चन है, वो बिहार स्टेट से रिलेट करता है, ठीक है। तो स्पेसिफिक बिहार स्टेट के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। तो क्वेश्चन देख लेते हैं। Discuss the regional development issues in Bihar and suggest measures to improve the situation. Bihar के प्रादेशिक विकास समस्याओं की चर्चा कीजिए तथा इस परिस्थिति में सुधार लाने के लिए उपाय योजना सुझाइए। तो क्वेश्चन के दो पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट में आपको बताना है कि बिहार में जो regional development है उसके क्या इशूज हैं, बिहार में जो डिफरेंट जो रीजन्स हैं उसकी डेवलपमेंट नहीं हो रही है, उसके क्या प्रॉब्लम्स हैं, रीजन्स क्या हैं। और दूसरे पार्ट में आपको कुछ उपाय भी आपको इसको बताना है कि वहाँ पे डेवलपमेंट लाया जा सके। तो आई होप यहाँ पे क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे आंसर क्या करने हैं। तो चलो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और इंट्रोडक्शन पार्ट में यहाँ पे बिहार के बारे में थोड़ा सा आप इंट्रोड्यूस कर सकते हो कि बिहार नेशनल लेवल पे इकोनॉमिकली बैकवर्ड स्टेट है, ठीक है। यहाँ पे जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है अदर स्टेट के कंपेयर में आ, बहुत ही कम है। लेकिन विद इन बिहार पे आप बोलोगे तो बिहार में ऐसा नहीं है कि सारे एरिया इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं। कुछ जो एरियाज हैं उसमें डेवलपमेंट हुई है, लेकिन कुछ जो एरिया हैं उसमें डेवलपमेंट बहुत ही कम है या ना डेवलपमेंट ना के बराबर है, बहुत ज़्यादा पॉवर्टी है, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जांपल में आप बता सकते हो कि कुछ जो रीजन्स हैं, यहाँ पे रीजन्स स्पेसिफिक नहीं है। जैसे बिहार में एक मान लो हमारा बिहार का मान लो एक मैप है, तो ऐसा नहीं बोल सकते ये रीजन हमारे ज़्यादा डेवलप्ड हैं, ये रीजन अंडर डेवलप्ड है, ठीक है, ऐसा नहीं है। आ, कुछ स्पेसिफिक जो डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा डेवलप्ड यहाँ पे है, कुछ डेवलपमेंट वहाँ पे हुई हैं, और कुछ जो स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट है उसमें डेवलपमेंट बिल्कुल भी नहीं हुई है। तो जैसे यहाँ पे एग्जांपल में देख सकते हो पटना, मुजफ्फरपुर और ईस्ट चंपारण जो डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा थ्री मोस्ट प्रॉस्परस डिस्ट्रिक्ट है बिहार की। तो आप देखोगे ईस्ट चंपारण तो सबसे अपर पार्ट में आपको देखने को मिलेगा, मुजफ्फरपुर बीच में, पटना भी आपको बीच में देखने को मिलेगा मैप में आप देखोगे तो, ठीक है। एक मैप अच्छे से आप बना लीजिएगा बिहार का, यहाँ पे मैंने मैप नहीं डाला है। फिर देखोगे जो सेवघर है, शेखपुरा है, अरवल डिस्ट्रिक्ट, ये हमारे बिहार की सबसे लीस्ट डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट में आते हैं। यहाँ पे डेवलपमेंट ना के बराबर है और बहुत ज़्यादा यहाँ पे पॉवर्टी है। तो यहाँ पे देख सकते हो बिहार में भी डेवलपमेंट हमारी अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो इनके क्या प्रॉब्लम है इसको आपको बॉडी पार्ट में बताना है, अनइक्वल डेवलपमेंट क्यों हुए हैं।
या वहाँ पे पूरे बिहार में भी डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हुई है, उसके क्या रीजंस हैं। तो पहला यहाँ पे आप बोल सकते हो कि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है बिहार में ना के बराबर है। बिहार में इंडस्ट्रियलाइजेशन ना के बराबर है, बड़े इंडस्ट्रीज आपको नहीं देखने मिलेंगे। जो भी यहाँ पे इंडस्ट्रीज हैं वो तो या तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज हैं या आपको ईंट बनाने वाली हैं, ठीक है। तो ये सब छोटे-छोटे जो आ, हमारे इंडस्ट्रीज हैं वो बिहार में हैं, बड़े इंडस्ट्रीज बिहार में नहीं है। इसकी डेटा की बात करोगे तो बिहार की जो जीडीपी है उसके स्टेट में इंडस्ट्रीज का जो कंट्रीब्यूशन है सिर्फ 19% है, जबकि नेशनल एवरेज आप देखोगे नेशनल लेवल पे 30% है। उसके बाजू में आप देखोगे जो झारखंड है स्टेट है उसके भी जीडीपी में इंडस्ट्रीज का जो कंट्रीब्यूशन है 37.1% है। तो बिहार में इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ही कम है इसके। और यहाँ के वर्कर की पे की बात करोगे तो जो इंडस्ट्रीज में जो वर्कर काम करते हैं उसकी एनुअल इनकम 1.2 लाख है, जबकि आप नेशनल लेवल पे इसी की एवरेज देखोगे तो 2.5 लाख है, ठीक है। तो यहाँ की पे भी जो बिहार के जो वर्कर हैं उनकी पेमेंट भी बहुत ही कम है। तो इस तरह से हमारी डेवलपमेंट न होने का एक रीज़न भी है कि वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं है। अब इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं है उसके लिए बहुत सारे रीजन्स भी रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। पहला तो यहाँ पे है कि जो प्रीवियस जो गवर्नमेंट था या यहाँ पे हिस्ट्री रही है, गवर्नमेंट जो थी वो हमारी कास्ट बेस्ड गवर्नमेंट वहाँ पे समीकरण बने थे, यानी डेवलपमेंट नाम पे वहाँ पे वोट नहीं हुआ करती थी और इनस्टेबिलिटी आप बोल सकते हो वहाँ पे थी। तो इनस्टेबिलिटी रहेंगी वहाँ पे इन्वेस्टर को अच्छा इन्वायरमेंट नहीं देखने को मिलेगा तो क्यों वहाँ पे इन्वेस्ट करेगा, ठीक है। तो बाहर से कोई भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं आए। विद इन बिहार की बात करोगे, बिहार में अच्छे जो लोग थे, प्रॉस्परस जो लोग थे, पढ़े लिखे जो लोग थे या धनी अमीर जो लोग थे, वो अपने जो कैपिटल थी बिहार से निकाल के अदर स्टेट में जाके इन्वेस्ट कर दिए, ठीक है। तो बिहार के लोग भी अपने यहाँ इन्वेस्टमेंट नहीं किए, इसकी वजह से यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन या डेवलपमेंट नहीं होने का एक रीजन्स है। और ये हमारी बोल सकते हो कि ऐसा नहीं है कि सारे डिस्ट्रिक्ट से यहाँ पे अच्छे जो इन्वेस्टर थे वो चले गए हैं। कुछ डिस्ट्रिक्ट जैसे पटना, मुजफ्फरपुर में वहाँ के जो लोग थे वहाँ पे इन्वेस्ट किए, लेकिन अदर डिस्ट्रिक्ट से लोग वहाँ पे माइग्रेट होते गए और वहाँ पे अंडर डेवलपमेंट होता गया, ठीक है। तो पहला रीज़न है नेग्लिजिबल हमारी इंडस्ट्रियलाइजेशन है बिहार में। दूसरा मेन रीज़न है आप बोल सकते हो फ्लडिंग। बिहार की वैसे तो आप बात करोगे 60% जो हमारी जो लैंड है वो एग्रीकल्चर के लिए यूज होती है, लेकिन बिहार की टोटल लैंड की 73% जो Geography एरिया है वो फ्लड से अफेक्टेड हुआ है। इतनी बड़े एरिया में फ्लड होती है और ख़ासकर जो नदर्न पार्ट है या सदर्न जो पार्ट है बिहार की, वो नेपाल से जो चार पाँच रिवर आती हैं उसमें मेन कोसी रिवर है, वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे सेडिमेंट्स लाती है। नेपाल आप बोल सकते हो कि हिली स्टेट है और वहाँ से जो भी रिवर आती है वहाँ पे पानी रुकता है नहीं, और पानी जो लोअरिंग जो स्टेट है जैसे हमारी आ, बिहार हो गया, तो बहुत सारा सेडिमेंट्स हिमालयन से आगे आती हैं और यहाँ पे जो कोर्स होती है रिवर्स की वो चेंज होती रहती है, तो वहाँ पे मिटिगेट भी फ्लड की जो मिटिगेशन है उसकी भी यहाँ प्रॉब्लम होती है। तो 73% जो हमारे बिहार की ज्योग्राफिकल एरिया है, फ्लड इफेक्टेड एरिया है, वहाँ पे डेवलपमेंट मानसून के सीजन में तो रहने के भी बहुत ही दिक्कत होती है और वहाँ पे पूरी एग्रीकल्चर जो क्रॉप होती है वो भी नुकसान होती है, तो वहाँ पे इंडस्ट्रीज भी लगाना बहुत ही मुश्किल होता है। तो इस तरह से वहाँ पे इंडस्ट्रीज भी कुछ ज़्यादा खासकर नहीं है और वहाँ पे पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर होने के कारण भी आप बोल सकते हो पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर होने के चलते जो और डिस्ट्रक्शन है और भी ज़्यादा बढ़ गई है। और ख़ास के अभी की डेटा आप देखोगे तो हर साल जो फ्लड से प्रॉब्लम है वो और ज़्यादा बढ़ती जा रही है, ना कि कम होने से डिस्ट्रक्शन कम नहीं हो रहे हैं और ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। लास्ट टेन ईयर की डेटा के आप देखोगे फ्लड से जो इफेक्ट हुआ है लगभग ढाई गुना बढ़ गए हैं फ्लड के फ्लड के डिस्ट्रक्शन वहाँ पे। तो इसके चलते हम बिहार में बहुत ज़्यादा इकोनॉमी को लॉस भी होती है और वहाँ पे फेवरेबल जो डेवलपमेंट के जो आ, आप बोल सकते हो बेस है वो वहाँ पे नहीं हो पाते हैं। तो हमारी फ्लडिंग दूसरी प्रॉब्लम है बिहार की। इसके अलावा आप देखोगे तो इंडस्ट्रीज में ग्रोथ तो है ही नहीं, उसके अलावा एग्रीकल्चर सेक्टर में भी ग्रोथ नहीं है और इसके चलते आप बोल सकते हो यहाँ पे फ्लड एक मेन रीजन भी है, क्योंकि फ्लड के चलते पूरी मानसून की फसल वहाँ बर्बाद हो जाती है, दूसरी फसल वहाँ पे हो नहीं पाती है, सिर्फ वहाँ पे ठंडी के दिनों में फसल हो पाती है। इसलिए एग्रीकल्चर के क्षेत्र में बिहार आप बोल सकते हो वेजिट वेजिटे वेजिटेबल जो होती है उसकी प्रोडक्शन में थर्ड है, फ्रूट्स की प्रोडक्शन में फोर्थ स्टेट बिहार का नंबर आता है, ठीक है, खासकर लीची के लिए। तो यहाँ पे सिर्फ रबी के सीज़न में फसल हो पाती है अच्छी खासी, खरीफ के सीज़न में पूरी फसल यहाँ पे बर्बाद हो जाती है। और एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करोगे सत्तर परसेंट जो बिहार की वर्कफोर्स है डायरेक्टली इंगेज होती है एग्रीकल्चर में, और जीडीपी की कंट्रीब्यूशन आप देखोगे 21 परसेंट है। तो इतनी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेंगे, पॉपुलेशन 70 परसेंट इन्वॉल्व है लेकिन जीडीपी में 21 परसेंट सिर्फ कंट्रीब्यूशन है। और वहाँ पे जो लैंड होल्डिंग जो एवरेजिंग है वो भी हमारी पॉइंट फोर हेक्टेयर है। तो किसी के पास बहुत ज़्यादा लैंड है, किसी के पास कम लैंड है। इसी के अलावा यहाँ पे आप देखोगे जो बिहार की एनुअल ग्रोथ है 2001 से 2016 के बीच में 2.04 परसेंट थी एग्रीकल्चर सेक्टर में ग्रोथ, लेकिन यही कंट्री की बात करोगे 3.2 परसेंट, यानी कंट्री की एवरेज से भी कम हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर में भी ग्रोथ है।
तो कैसे विकास होगा? एग्रीकल्चर सेक्टर भी यहाँ पे ग्रो नहीं कर रही है, इंडस्ट्री सेक्टर भी यहाँ पे ग्रो नहीं कर रही है और यहाँ पे फ्लडिंग भी आ रही है, तो विकास की यहाँ पे संभावनाएँ बहुत ही कम हो जाती है। और इसके अलावा आप बात करोगे तो कुछ जो रीजन्स हैं ज़्यादा डेवलप्ड इसलिए हैं क्योंकि वहाँ पे आ, जो बोल सकते हो कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ हो जाती है कुछ सिटी में। जैसे पटना सिटी की बात करो तो पटना सिटी यहाँ पे थोड़ा सा फेवरेबल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए, यानी कि आ, कुछ बिजनेस करने के लिए। इसके चलते क्या होती है, सराउंडिंग रीजन से मनी जो होती है, स्किल होती है, यहाँ पे एक तरह से पटना जो सिटी होता है वो सक करता है। सराउंडिंग रीजन से जो मनी, कैपिटल, स्किल को सक कर रहा है और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो रही है, ठीक है, पटना में। इसके चलते जो सराउंडिंग रीजन है पटना के, वहाँ पे रिसोर्स की स्कैरसिटी हो जा रही है। जैसे कि अरवाल डिस्ट्रिक्ट की बात करो, अरवाल डिस्ट्रिक्ट पटना के नज़दीक है। अरवाल डिस्ट्रिक्ट एक तरह से लिस्ट डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट है बिहार की और पटना हमारी अच्छी डेवलपमेंट में आती है। तो सराउंडिंग रीजन पटना के क्या है, यहाँ पे रिसोर्स की कमी हो जा रही है। उसकी उसी के अकॉर्डिंग मुजफ्फरपुर बात करोगे तो मुजफ्फरपुर भी नेबरिंग नेबरिंग जो रिसोर्सेज है उसको यहाँ पे सक कर रहा है। इसके चलते जो मुजफ्फरपुर के सराउंडिंग जो रीजन्स हैं, जैसे शिवहर, ठीक है, शिवहर जो डिस्ट्रिक्ट है वो भी हमारी लिस्ट डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट है। और इसके अलावा प्राइमेसी यहाँ पे सिटी प्राइमेसी देखने को मिलती है। पटना सबसे लार्जेस्ट सिटी आती है पॉपुलेशन के हिसाब से आ, बिहार का। और नेक्स्ट जो लार्जेस्ट पॉपुलर सिटी है वो हमारी गया है। गया से पाँच गुना यहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा देखने को मिलती है पटना में। तो इसके चलते यहाँ पे रिसोर्स का जो कॉन्सेंट्रेशन है पर्टिकुलर सिटी में हो रहा है बिहार में, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये हमारी अदर रीजन्स हो गया अनइक्वल डेवलपमेंट का डिफरेंट रीजन में बिहार का। इसके अलावा यहाँ पे करप्शन और कास्ट बेस्ड जो इलेक्शन है उसके चलते भी यहाँ पे आप प्रॉब्लम बोल सकते हो। बहुत ज़्यादा करप्शन है, जो भी यहाँ पे चीज़ें जो पहुँचनी चाहिए ग्राउंड लेवल पे वो नहीं पहुँच रही हैं, तो इसके चलते यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो रहा। डेवलपमेंट ना होने का रीज़न है कास्ट बेस्ड इलेक्शन भी है, यानी कि जाति बेस्ड जो चुनाव होते हैं उसके चलते यहाँ पे डेवलपमेंट भी नहीं हो रहे हैं, ठीक है। इसके बारे में आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लिख सकते हो। फिर बिहार की लोकेशनल फैक्टर्स भी हैं, जैसा कि देखें कुछ जो बिहार के रीजन्स हैं बहुत ज़्यादा फ्लड अफेक्टेड रीजन है, तो वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर भी कमी है और एग्रीकल्चर भी नहीं हो पा रहे हैं, तो पूरी तरह से डेवलपमेंट वहाँ पे ठप पड़ी है। इसके अलावा पूरे बिहार की बात करोगे तो लैंडलॉक स्टेट है, ठीक है, लैंडलॉक स्टेट है, यानी कि जो हमारी मैरीन के जो रिसोर्सेज हैं, जैसे मैरीन ट्रेड हो गया, फिशेस हो गया, इसकी एक्सेसिबिलिटी नहीं है। इसके चलते आप बोल सकते हो थोड़ी सी डेवलपमेंट यहाँ पे कम है, कम हो सकती है, क्योंकि मैरीन रिसोर्सेज एक्सेस नहीं कर पा रहा या इंटरनेशनल जो ट्रेड है पोर्ट नहीं है, इसके चलते यहाँ पे ट्रेडिंग नहीं हो पा रही है, ठीक है। इसके अलावा बिहार की चारों तरफ जो स्टेट देखोगे वो भी हमारा एक तरह से पुअर स्टेट है। जैसे बिहार के देखोगे झारखंड भी उतनी डेवलप नहीं है, छत्तीसगढ़ भी, वेस्ट बंगाल भी, यूपी भी, तो अंडर डेवलप्ड जो स्टेट हैं वो सराउंडिंग्स में है, इसके चलते भी एक तरह से डेवलपमेंट मार्केट नहीं मिल पा रहा है। और इसके अलावा जो जैसे मान लो महाराष्ट्र क्यों डेवलप हुआ, क्योंकि पहले से वहाँ पर मुंबई थी, वेस्ट बंगाल भी थोड़ा बहुत कोलकाता के चलते डेवलपमेंट हुआ है और तमिलनाडु चेन्नई के चलते डेवलपमेंट हुआ है, पंजाब हरियाणा आप देख सकते हो दिल्ली एनसीआर के नज़दीक हैं, उसके चलते वहाँ पर डेवलपमेंट अच्छी खासी है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, ये इस जो नोड्स हैं जैसे वेस्टर्न यूपी अच्छी खासी डेवलप्ड है क्योंकि दिल्ली एनसीआर के पास है, तो मुंबई कोलकाता चेन्नई दिल्ली एनसीआर ये जो डेवलप्ड जो हमारी एक तरह से आ, सेंटर हैं वो बिहार से काफ़ी दूर हैं। इसके चलते बिहार में पॉजिटिव इम्पैक्ट या इकोनॉमिक जो पुशअप है वो नहीं मिल पा रही है। तो लोकेशनल फैक्टर्स भी यहाँ पे हैं बिहार के अंडर डेवलप्ड होने का। तो ये सारे बहुत सारे रीजन्स हैं दोस्तों डेवलपमेंट ना होने का या अनइक्वल डेवलपमेंट होने का बिहार में डिफरेंट रीजन्स में। अब देखो दूसरे पार्ट के यहाँ पे सॉल्व करते हैं उसके क्या मेजर्स हो सकते हैं। तो देखो प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम में ही सोल्यूशन यहाँ पे है कि यहाँ पे जो जो इन्वेस्टमेंट है वो नहीं आ रही है, बाहर से इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही है बिहार में, और यहाँ पे बिहार के जो प्रॉस्परस जो पीपल हैं वो भी यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। जो बाहर जाके माइग्रेंट जो काम कर रहे हैं, बाहर जाके काम कर रहे हैं, वो भी बिहार में आके इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते हैं, जहाँ पे हैं वहीं पे इन्वेस्टमेंट अपना कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे स्थिति साफ है कि यहाँ पे बिजनेस फ्रेंडली जो इन्वायरमेंट है बिहार में नहीं है इन्वेस्टमेंट का, ठीक है। खुद बिहार के लोग भी वहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते हैं, जहाँ पे जो है वहीं पे इन्वेस्ट कर रहा है। तो यहाँ पे बिजनेस फ्रेंडली इन्वायरमेंट बनाना पड़ेगा गवर्नमेंट को, ठीक है। पहला हमारे मेजर्स होंगे। दूसरा यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, क्योंकि फ्लड तो आ ही रहे हैं लेकिन फ्लड को मिटिगेट करने के भी कोई यहाँ पे सोल्यूशन नहीं है, और वहाँ पे आ, कच्चे हाउस होते हैं और तो वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी के चलते वहाँ पे बहुत ज़्यादा और भी लॉसेस होती हैं। तो ह्यूज इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है इंफ्रास्ट्रक्चर को रोबस्ट बनाने के लिए। फिर फ्लड को प्रॉब्लम परमानेंट सोल्यूशन के लिए कुछ यहाँ पे करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि फ्लड की प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व ही नहीं किया जा सकता, उसको सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। बट वहाँ पे प्रॉपर प्रॉपर वहाँ पे आ, जो हमारी प्लानिंग है उसकी इम्प्लीमेंटेशन है उसको करना पड़ेगा। फिर पॉलिटिकल सिस्टम जो स्टेट की है उसको ऑब्जेक्टिव बनाना पड़ेगा। ऑब्जेक्टिव मतलब यहाँ पे है कि ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट चेंज हो जाए तो उसकी जो पॉलिसी है वो चेंज हो जाए। मान लो वहाँ पर डर लगा रहता है कि नीतीश की सरकार चली जाएगी तो फिर लालू सरकार की आ, सरकार आएगी तो वहाँ पे आ, फिर से पुरानी वाले जो कंडीशन है वो ऐसा ना हो पाए, ठीक है, ऐसा डर लगा रहता है। तो वहाँ पे कुछ पॉलिटिकल जो सिस्टम्स हैं आप बोल सकते हो उसमें या पॉलिटिक्स है उसमें सुधार लाने की ज़रूरत है, जिससे कि इन्वेस्टर को लॉन्ग रन वहाँ पे बिजनेस फ्रेंडली इन्वायरमेंट देखने को मिले तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो पाएगा। तो ये सारे कुछ मेजर्स हैं जिसको करके वहाँ पे जो डेवलपमेंट है उसको हम बढ़ा सकते हैं और डेवलपमेंट ला सकते हैं।
तो ये रहा दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का डिस्कशन। I hope यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे, और कुछ यहाँ पे यदि गलत डिस्कस कर लिए गए होंगे तो आप प्लीज़ कमेंट करके उसको आप ज़रूर शेयर कीजिएगा, और कुछ पॉइंट को आप ऐड करना चाहते हो जो डिस्कस नहीं किए हैं तो उसको भी आप कमेंट करके आप शेयर कीजिएगा, और ओवरऑल आप ज़रूर यहाँ पे रिव्यू बताइएगा वीडियो कैसा लगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.